वेलकम बच्चों, आज हम लोग फिर से PERSONAL PRONOUN के बारे में पढ़ेंगे और PERSONAL PRONOUN का एक नया नियम पढ़ते हैं। देखते हैं वो नियम क्या है। तो यदि PERSONAL PRONOUN किसी वर्ब, किसी प्रीपोजिशन या वर्ब लेट के बाद आए तो उसका ऑब्जेक्टिव केस आता है। यानी PERSONAL PRONOUN यदि किसी वर्ब के बाद आता है, किसी प्रीपोजिशन के बाद आता है और वर्ब लेट, लेट भी एक वर्ब है जिसका मतलब होता है किसी बात को होने देना। यहाँ लिख देती हूँ मैं, किसी बात को होने देना। क्लियर? और इनके बाद में यदि PERSONAL PRONOUN आता है तो उसका हमेशा ऑब्जेक्टिव केस आता है। अब PERSONAL PRONOUN कौन-कौन से हैं? PERSONAL PRONOUN आप लोग जानते हैं, उनका ऑब्जेक्टिव केस देख लेते हैं। आई है तो मी बन के आएगा, वी है अस, यू का ऑब्जेक्टिव केस यू ही रहता है, देम दे का है, हिम ही का और हर शी का है। तो जब ऑब्जेक्टिव केस आएगा तो हम इनको लिखेंगे। अब एग्जाम्पल से देखते हैं। पहला example, please send me a letter. अब आपको मी और सॉरी प्लीज सेंड मी या फिर आई लेटर, तो आपको ये सेलेक्ट करना है कि मी और आई में से क्या आएगा। तो आपको पता है कि वर्ब के बाद में हमेशा PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस आता है, तो हम किसको सही टिक करेंगे? हम करेंगे मी को सही कर देंगे। इसके बाद में सेकेंड एग्जाम्पल देखते हैं, दे विल हेल्प हिम या ही। तो हेल्प का जो PERSONAL PRONOUN है वो क्या है? हिम या ही। तो हमको पता है कि हेल्प वर्ब है, इसलिए हम यहाँ पर हिम को सेलेक्ट करेंगे, ही को नहीं करेंगे। ही आस्क्ड, वर्ब, वर्ब के बाद में हमेशा ऑब्जेक्टिव केस, तो मी को सही करेंगे, आई को नहीं करेंगे। I know him he well, know verb, verb के साथ में ऑब्जेक्टिव केस, तो हम इसको करेक्ट करेंगे, ही को नहीं करेंगे। Our teacher has asked us we, तो वर्ब के बाद में हमेशा PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस, तो यहाँ पर कौन क्या आ जाएगा? अस आएगा, ना कि वी आएगा। अगला एग्जाम्पल देखते हैं, she left us we alone. अब लेफ्ट वर्ब का बाद में PRONOUN का, PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस, तो यहाँ पर हम अस को करेक्ट करेंगे, ना कि वी को करेंगे। Last example, the teacher punished they them, तो पनिश वर्ब है, इसके साथ PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस देम आएगा। तो ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ कि यदि कोई PERSONAL PRONOUN किसी वर्ब के बाद आता है तो उसका ऑब्जेक्टिव केस लिखा जाता है। अब पढ़ते पढ़ते जैसे आप लोग हायर सेकेंडरी वाले बच्चे हैं ये तो जानते हैं कि, अ, ऑब्जेक्टिव केस है, लेकिन वो क्यों आता है, क्यों वहाँ पर हिम लिखा गया, ही नहीं लिखा गया, ये कारण भी हमको पता होना चाहिए। तो इसका रीज़न क्या है कि वर्ब के बाद में हमेशा PERSONAL PRONOUN अपने ऑब्जेक्टिव केस में आता है। तो ये बात आपको क्लियर हुई। जल्दी से ये एग्जाम्पल्स नोट कीजिए ताकि हम लोग प्रीपोजिशन के बाद देखें कि किस तरीके से, अ, PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस लिखा जाता है। इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप। अब हम देखते हैं कि PERSONAL PRONOUN जब प्रीपोजिशन के बाद आता है तो वो अपने ऑब्जेक्टिव केस में कैसे लिखा जाता है। प्रीपोजिशन के बाद यदि PERSONAL PRONOUN आता है तो उसको ऑब्जेक्टिव केस में लिखा जाता है, यानी प्रीपोजिशन के बाद PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस आता है। एग्जाम्पल से समझते हैं। देखो, he said to me I, तो यहाँ पर टू प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद क्या आएगा, मी आएगा, ना कि आई आएगा। आप लोग नरेशन में ऐसा बहुत पढ़ते हैं, लेकिन कभी ये नहीं सोचा कि ही सेड टू मी क्यों होता है। इसलिए होता है क्योंकि प्रीपोजिशन के बाद PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस लिखा जाता है। He depends upon me, upon देखो प्रीपोजिशन है तो प्रीपोजिशन के बाद क्या आएगा, मी आएगा, ना कि subjective case of the personal pronoun. This book is for me, for again preposition, तो प्रीपोजिशन के बाद में मी आएगा, आई नहीं आएगा। The matter is between he and I. अब देखो बिटवीन प्रीपोजिशन है, ही भी सब्जेक्टिव केस है और आई भी सब्जेक्टिव केस है, तो हम ही की जगह क्या लिखेंगे, हिम लिखेंगे और आई की जगह मी लिखेंगे। क्लियर हुआ आपको ये? अगला sentence, he is against we us. Against preposition है, प्रीपोजिशन के बाद में PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस आएगा, सब्जेक्टिव केस नहीं आएगा, इसलिए हम अस को करेक्ट करेंगे। The boys laughed at me I, at preposition है, प्रीपोजिशन के बाद मी लिखेंगे, आई नहीं आएगा। अगला sentence, there is not much difference between you and me I, तो बिटवीन है प्रीपोजिशन, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, मी को करेक्ट करेंगे, आई को नहीं करेंगे, यानी मी भरेंगे। नो बडी बट, अब यहाँ पर देखो जो ये बट है, बट वैसे तो क्या होता है, कंजंक्शन होता है, जिसका मतलब होता है परंतु, लेकिन बट प्रीपोजिशन का भी काम करता है, और जब बट प्रीपोजिशन का काम करता है तो उसका मतलब होता है के अलावा।
के अलावा। कैसे? नो बडी बट, अब ये अभी तो ये समझे कि ये प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन है तो हम किसको सेलेक्ट करेंगे? हम हिम को सेलेक्ट करेंगे, ही को नहीं करेंगे। Nobody but him was present, तो इसका मतलब क्या हुआ कि नो बडी बट यानी उसके अलावा कोई भी प्रेजेंट नहीं था। तो यहाँ पर बट का यूज़ क्या है? बट का यूज़ ये आपको सेंटेंस पढ़ने पर ही समझ में आएगा कि यहाँ पर ये जो, ये कंजंक्शन है कि ये प्रीपोजिशन है, उसी के अनुसार आप PERSONAL PRONOUN का केस डिसाइड करेंगे। तो ये हुए प्रीपोजिशन के बाद PERSONAL PRONOUN किस तरह से आते हैं। बहुत अच्छे से इनको समझिए ताकि जब ये आपको एरर डिटेक्शन को आए, एरर ढूँढने को आए, तो आपको ये तुरंत देखते ही समझ में आ जाए कि यहाँ पर गलती है। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लें ताकि आगे हम लोग और पढ़ें। और अब देखते हैं कि PERSONAL PRONOUN यदि लेट वर्ब के बाद में आता है तो कैसे यूज़ करते हैं, ये हमको पता ही है, अभी हमने नियम पढ़ा। लेट देखिए एक वर्ब है जिसका मतलब है टू अलाउ समबडी और समथिंग टू डू, यानी किसी को कुछ करने देना, तो या फिर किसी बात को होने देना, हिंदी में इसको यदि हम समझें तो। तो लेट के बाद में इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमेशा PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस आता है। कैसे? लेट हिम ही गो, तो लेट के बाद में हमको पता है कि PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस आएगा, तो हम हिम को करेक्ट करेंगे और ही को नहीं। यदि सेंटेंस लिखा हो लेट ही गो, तो हम क्या करेंगे, ही को हटा के इसका ऑब्जेक्टिव केस लगाकर उसको करेक्ट करेंगे। अगला sentence let me I go, तो यदि ऐसा लिखा हो लेट आई गो, तो हम उसको क-, अ, गलत करेंगे, इनकरेक्ट करेंगे और मी को करेक्ट करेंगे। लेट मी गो, मुझे जाने दो, किसी को, किसी को काम करने देना। लेट मी आई वर्क लिखा हो यदि लेट आई वर्क, या आपको दो ऑप्शन दिया हो कि लेट के बाद मी और आई में से एक सेलेक्ट करें, तो आप क्या करेंगे, let me work. Clear? Let के बाद में हमेशा PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस, ये रूल हमको ध्यान रखना है। लेट यू एंड, अब यहाँ पर यू भी देखिए ऑब्जेक्टिव केस है ना, यू का सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव सेम होता है, तो यहाँ पर ये यू का ऑब्जेक्टिव केस है और यहाँ पर हम ले आएँगे me. Let you and me what we can do, तो यहाँ पर हमको लेट के बाद में वर्ब का ऑब्जेक्टिव, सॉरी लेट के बाद में हमको PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस यूज़ करना है, इस नियम को ध्यान रखना है। यदि करेक्शन आता है तो करेक्शन में इस नियम को फॉलो करते हुए ही हमको PERSONAL PRONOUN में करेक्शन करना है। एक बार इसका और स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम लोग अगला पढ़ते हैं PERSONAL PRONOUN का यूज़।
अब हम देखते हैं कि PRONOUN का कंपैरिजन के लिए कैसे उसका यूज़ होता है। यानी PRONOUN का जब जब कंपैरिजन होता है तो PRONOUN के किस केस का यूज़ किया जाता है। कंपैरिजन में यहाँ पर देन और एज है। तो पहले हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं। कंपैरिजन हमेशा दो सिमिलर ऑब्जेक्ट का होता है। ये हम लोग जानते हैं कि जो तुलना है वो दो सिमिलर जो एंटिटीज़ हैं, दो सिमिलर ऑब्जेक्ट हैं, उन्हीं की होती है। जैसे आप लोग, आप हाथी के का कंपैरिजन चींटी से नहीं कर सकते, किसी कमज़ोर का कंपैरिजन किसी पहलवान से नहीं कर सकते। कंपैरिजन हमेशा दो सिमिलर ऑब्जेक्ट का ही होता है। कैसे होता है देखिए, कंपैरिजन में यदि कंपैरिजन होगा तो सब्जेक्ट का सब्जेक्ट से होगा, ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट से होगा। यानी देन के इधर यदि सब्जेक्ट है तो यहाँ पर भी हमको subjective case of personal pronoun का यूज़ करना है, और यदि यहाँ ऑब्जेक्ट है तो यहाँ भी ऑब्जेक्ट करेंगे। अब ये हम कैसे सेलेक्ट करें कि लगता तो है कि वहाँ पर ऑब्जेक्टिव केस सही है, तो इसके लिए हमको क्या करना है कि जो बाद वाला, देन के बाद वाला PERSONAL PRONOUN होता है, एक्चुअल में वो बाद वाला एक पूरे जो सेंटेंस होता है वो अपने आप में रखता है। तो यदि हम उस सेंटेंस को अपने अंदर ही एक बार दोहरा लें तो हमको पता चल जाएगा कि यहाँ पर हम PERSONAL PRONOUN का कौन सा केस यूज़ करेंगे। अब थोड़ा इसको पहले एक एग्जाम्पल से समझते हैं। Ram is better than I या मी। तो एक बात मैं आपको बताऊं, Ram is better than me, ऐसा आपको इनफॉर्मल लैंग्वेज में सेंटेंसेस ऐसे ही मिलेंगे, लोग ऐसा ही बोलते हैं। इंटरनेट पर भी यदि आप देखें तो यही लैंग्वेज बोली जाती है, लेकिन इनफॉर्मल लैंग्वेज यानी बोलचाल की भाषा अलग है। जब एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हम तैयारी करते हैं तो वहाँ पर हमको सही GRAMMAR का यूज़ करना पड़ता है और करना चाहिए। या फिर जब हम लिखते हैं किसी भी तरह से तो उसमें हमको सही GRAMMAR का यूज़ करना है। तो आप ये कंफ्यूज ना हो, कहीं पर लिखा ऐसा लिखा भी मिल जाएगा he is better than me, तो वो इनफॉर्मल लैंग्वेज है, बोलचाल की भाषा को लिखा नहीं जा सकता, ये हम लोग सब जानते हैं। लेकिन जहाँ पर हम GRAMMAR का यूज़ करते हैं, जहाँ पर हम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आ, कुछ भी आ, तैयारी करते हैं, तो वहाँ पर हमको करेक्ट यूज़ ऑफ जो भी GRAMMAR है उसका करेक्ट यूज़ आना चाहिए। तो ये मैंने इसलिए यहाँ लिख दिया है कि आपको लगे कि हमने तो मी पढ़ा है, यहाँ मैडम आई बता रही है, तो ऐसा नहीं है। ये इनफॉर्मल इंग्लिश में वेरी ऑफन, जो objective case of the personal pronoun is very often, लेकिन वो फॉर्मल में एक्सेप्टेबल नहीं है। Ram is better than I, अब देखिए कंपैरिजन हो रहा है, तो कंपैरिजन हमेशा मैंने क्या बताया, दो सिमिलर ऑब्जेक्ट का हो रहा है, होता है। यहाँ पर राम का किससे कंपैरिजन हो रहा है, आई से हो रहा है।
राम सब्जेक्टिव केस पर है उसका तो आई लिया जाएगा, तो यहाँ पर आई करेक्ट होगा, मी नहीं होगा। एक और देखती हूँ, मैंने क्या लिखा, to choose the correct pronoun complete the comparison by mentally adding missing word. जो ये आई है, एक्चुअल में ये आई यहाँ के बाद वाले पूरे सेंटेंस को यदि आप, अ, कंप्लीट कर लें, लिखना नहीं है, अपना मेंटली उस मिसिंग वर्ड को, जैसे Ram is better than I am, ऐसे ही होगा ना, Ram is better than I am, पर हमको एम लिखना नहीं है, लेकिन यहाँ पर अपने को वो बोलकर वो क्लियर कर लें, मी एम तो हो नहीं सकता, I am ही होगा, तो that's why यहाँ पर I correct होगा। I am stronger than, फिर से वही सब्जेक्ट का सब्जेक्ट से कंपैरिजन होगा, और then के बाद में ज़्यादातर केसेस में, अभी इसका हम एक और नियम देखेंगे, subjective case of personal pronoun आता है, तो क्या लिखेंगे, he, I am stronger than he, him नहीं लिखेंगे। यदि सेंटेंस कंप्लीट करते हैं तो क्या बनेगा, I am stronger than he is, him is तो हो नहीं सकता, तो ही करेक्ट होगा। You are wiser than, comparison किसका हो रहा है, सब्जेक्टिव केस का, सब्जेक्टिव केस से, तो यहाँ पर ही करेक्ट होगा, हिम नहीं होगा। He is as tall as me, I, he और आई, तो यहाँ पर कंपैरिजन किसका हो रहा है, दो सब्जेक्ट का हो रहा है, तो यहाँ पर हम आई को करेक्ट करेंगे, मी को नहीं करेंगे। She is as wise as him, तो यहाँ पर शी का कंपैरिजन हो रहा है सब्जेक्ट से, ही से हो रहा है, तो यहाँ पर हम ही नहीं लिखेंगे, हिम नहीं लिखेंगे, सॉरी ही लिखेंगे। अब प्लूरल देख लेते हैं, we reached there earlier than they them, तो यहाँ पर we plural है PERSONAL PRONOUN में, तो कंपैरिजन किसका हो रहा है, सब्जेक्टिव केस है ये, प्लूरल PERSONAL PRONOUN है, तो यहाँ पर भी प्लूरल में सब्जेक्ट में दे आएगा, ना कि दैम को हमको लिखना है। क्लियर हुआ आपको? She is taller than, फिर से वही सेंटेंस आ रहे हैं, शी का यहाँ पर सब्जेक्ट का सब्जेक्ट से कंपैरिजन होगा, तो यहाँ पर ऐसा नहीं आएगा she is taller than me. ये आपको इंटरनेट पे मिलेगा, इनफॉर्मल लैंग्वेज में, बोलचाल की भाषा में बड़ा रिदम में लगता है she is taller than me या, uh, he is better than me, I am better than him, तो ऐसा लगता है कि हाँ ऐसा ही होना चाहिए, लेकिन ये इनफॉर्मल इंग्लिश है, बोलचाल की भाषा है, जो कि फॉर्मल लैंग्वेज में ये एक्सेप्टेबल नहीं है। तो हमको यहाँ पर आई को करेक्ट करना है, मी को नहीं करना है। They are as good as, यहाँ पर भी सब्जेक्ट का सब्जेक्ट से कंपैरिजन हो रहा है, दे का और वी का, तो यहाँ पर हमको अस नहीं लिखना है, वी लिखना है। तो आपने क्या देखा कि देन के बाद और एस के बाद में subjective case of the personal pronoun use किया जाता है। उसका रीज़न भी आपको पता है, क्योंकि सब्जेक्ट का जहाँ कंपैरिजन हो रहा है वहाँ दो सब्जेक्ट का कंपैरिजन हो रहा है, इसलिए हम PERSONAL PRONOUN का सब्जेक्टिव केस लिखेंगे, ऑब्जेक्टिव केस नहीं लिखेंगे। इनफॉर्मल इंग्लिश में बोला जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है बोले, लेकिन फॉर्मल इंग्लिश में सही GRAMMAR लिखना है और सही GRAMMAR पे ही मार्क्स मिलेंगे। इसको जल्दी से नोट करें ताकि इसके आगे हम लोग पढ़ें। और अब हम लोग एक और नियम देखते हैं कि PERSONAL PRONOUN, यदि PRONOUN एंड और, अ, एंड एवं और, और कंजंक्शन है से जॉइंड हो तो they should be in the same case. यदि PRONOUN या तो एंड से जुड़े हों या और से जुड़े हों तो उनका केस समान होना चाहिए, यानी एंड के पहले भी सब्जेक्टिव केस हो तो बाद में भी सब्जेक्टिव केस हो। एंड के पहले यदि ऑब्जेक्टिव केस है तो बाद में भी कैसे, जैसे यहाँ सब्जेक्टिव केस है, यहाँ एंड लिखा है तो इधर भी सब्जेक्टिव केस होगा। यहाँ पर ऑब्जेक्ट है और बीच में एंड या और लिखा है तो यहाँ पर भी ऑब्जेक्टिव केस होगा। कैसे होगा, हम लोग एग्जाम्पल से समझते हैं। These books are for you. अब यू देखिए, यू यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, है प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन दिया है। प्रीपोजिशन के बाद अभी हमने पढ़ा कि प्रीपोजिशन के बाद हमेशा PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस आता है, तो ये हमको वैसे ही क्लियर हो गया कि ये ऑब्जेक्टिव केस में है। अब यहाँ एंड है, तो यदि एंड के पहले ऑब्जेक्टिव केस है तो एंड के बाद में भी ऑब्जेक्टिव केस ही आएगा। क्लियर हुआ आपको? अगला एग्जाम्पल देखते हैं, यू एंड मी। अब देखिए यहाँ पे यू यहाँ पर सब्जेक्ट है, सब्जेक्टिव प्लेस पर है, एंड आया तो यहाँ पर सब्जेक्ट है तो एंड के बाद में भी सब्जेक्टिव केस ही हम PERSONAL PRONOUN का सिलेक्ट करेंगे। तो क्या हो जाएगा, you and I will do the work. ऐसा नहीं है कि यहाँ पर यू था तो हमने मी ले लिया था, लेकिन आप पोजीशन देखिए, वहाँ पर PERSONAL PRONOUN ऑब्जेक्टिव केस में है और यहाँ पर PERSONAL PRONOUN सब्जेक्टिव केस में। That's why we opted I and के साथ में। राम और आई या मी। अब राम नाउन का तो कोई भी नाम है तो उसका सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस तो एक ही समान रहेगा। राम, यहाँ पर ये सब्जेक्टिव केस है, अब यहाँ पर ये और से जुड़ा हुआ है तो राम सब्जेक्ट है तो इसके साथ में हम किसको सेलेक्ट करेंगे, हम आई को सेलेक्ट करेंगे, ना कि मी को करेंगे, क्योंकि और के पहले सब्जेक्ट है तो और के बाद में भी subjective case of the PERSONAL PRONOUN ही लिया जाएगा। क्लियर हुआ आपको? अब यहाँ आया मोहन, वही नाउन है, नाउन का सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव, मोहन चाहे यहाँ लिखा जाए चाहे वहाँ, उसका सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव केस सेम रहेगा। तो मोहन सब्जेक्ट है नेचुरली, तो क्या होगा कि एंड के पहले यदि सब्जेक्ट है तो एंड के बाद में भी हम सब्जेक्टिव केस को ही करेक्ट करेंगे। तो हमने यहाँ क्या किया, आई को सही किया, मी को छोड़ दिया। ही इनवाइटेड हरी, अभी आप देख रहे थे कि नाउन सब्जेक्टिव प्लेस पर थी, अब देखिए नाउन ऑब्जेक्टिव प्लेस पर आ गई, वर्ब का ऐसे देख लीजिए, अभी हमने पढ़ा वर्ब का ऑब्जेक्ट बनकर आ गई। अब हरी ये ऑब्जेक्ट है यहाँ पर, एंड, अब जब एंड के पहले ऑब्जेक्ट है तो एंड के बाद भी ऑब्जेक्टिव केस ही लिया जाएगा। तो क्या हो जाएगा, he invited Hari and me to tea. तो आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि एंड और जो और से सेंटेंस यदि PRONOUN जुड़ते हैं तो उनके दोनों तरफ का केस सेम होना चाहिए। यदि पहले सब्जेक्टिव केस है तो बाद में भी सब्जेक्टिव केस को ही लिखना है, यदि पहले ऑब्जेक्टिव केस है तो हमें बाद में भी ऑब्जेक्टिव केस को ही लिखना है, तभी वो सेंटेंस करेक्ट होगा। तो इसको भी आप नोट कर लें जल्दी से। एक और लास्ट रहा है PERSONAL PRONOUN में, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, तो वो और मैं आपको बता देती हूँ। अब हम देखते हैं, अभी हमने पढ़ा था कि जब कंपैरिजन है तो दो के बीच में हो रहा है कंपैरिजन। अब यहाँ पर कंपैरिजन तो है पर जो PRONOUN है वो तीन है, वहाँ पर PRONOUN की संख्या तीन है। कैसे, देखो एक एग्जाम्पल लेते हैं। I respect you more than him या ही। एक PRONOUN आई हुआ, एक हुआ यू, और एक यहाँ पर हमको सेलेक्ट करना है, ठीक है। अब ये सेंटेंस इसको हम दोनों तरीके से बना सकते हैं, हिम का यूज़ करके भी और ही का यूज़ करके। लेकिन हिम का यूज़ करने पर उस सेंटेंस का मीनिंग अलग होगा और ही का यूज़ करने पर सेंटेंस का मीनिंग अलग होगा। कैसे? I respect you more than he, ये हमको पता है कि यहाँ पर हम सब्जेक्ट का कंपैरिजन, ये ही सब्जेक्टिव केस है तो हम सब्जेक्ट का कंपैरिजन सब्जेक्ट से कर रहे हैं, आई का कंपैरिजन ही से कर रहे हैं। I respect you more than he, I respect you, ये जो इन, इनका है ना ये यू, तो ये कह रहा है आई कि मैं आपको रिस्पेक्ट ज़्यादा करता हूँ मोर देन ही, ही के कंपैरिजन में, यानी जो ही है, यानी जो वो है, वो आपका रिस्पेक्ट उतना नहीं करता है जितना कि मैं करता हूँ। यानी यहाँ पर कंपैरिजन किसका हो रहा है, आई का हो रहा है और ही का हो रहा है। और कौन से उनके रिस्पेक्ट का कंपैरिजन हो रहा है कि कौन ज़्यादा करता है कौन कम करता है, किसका रिस्पेक्ट, you का। क्लियर हुआ आपको कि यहाँ पर जब हमने ही को लिया तो इसका मतलब ये है कि ही और आई दोनों का कंपैरिजन हो रहा है, किस क्वालिटी का, रिस्पेक्ट का, किसको, यू से, कि यू को कौन ज़्यादा रिस्पेक्ट करता है और कौन कम करता है। अब हम इसमें ऑब्जेक्टिव केस ले लें। I respect you more than him. यहाँ पर ये ऑब्जेक्टिव केस आ गया क्योंकि यू तो ऑलरेडी ऑब्जेक्ट है ही, ऑब्जेक्टिव केस है ये, और ये भी ऑब्जेक्टिव केस हो गया। अब क्या हुआ, इन दोनों में कंपैरिजन हुआ। कैसे, यहाँ पर हम लिख दें यू और यहाँ लिख दें him. I respect you more than him, और यहाँ पर किसका, आई, यानी आई कह रहा है आई रिस्पेक्ट यू मोर, कि मैं तुमको ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ उसके कंपैरिजन में। तो आपने देखा कि मीनिंग चेंज हो गया कि यहाँ पर आई और ही के बीच में कंपैरिजन था कि आई और ही इसको ज़्यादा, उनमें से ज़्यादा रिस्पेक्ट कौन करता है यहाँ, और यहाँ पर ये आई कह रहा है कि मैं तुमको ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ हिम के कंपैरिजन में। तो both the sentences are correct, लेकिन दोनों का मीनिंग चेंज है, दोनों का अर्थ चेंज है। तो हमको ये ध्यान रखना है कि हम जो कंपैरिजन कर रहे हैं तो वो जो कंपैरिजन जिस कॉन्टेक्स्ट में है उसमें हमको सब्जेक्टिव केस लेना है कि ऑब्जेक्टिव केस लेना है। क्लियर हुआ आपको? एक और एग्जाम्पल देखते हैं। He knows you better than I और मी। एक PRONOUN है ही, एक है यू, और यहाँ पर हमको मी या आई से लेकर सेंटेंस को यानी उस PERSONAL PRONOUN को लेना है। पहले हम PERSONAL PRONOUN सब्जेक्टिव केस लेते हैं। He knows you better than I. यहाँ पर देखिए आई है तो सब्जेक्ट का हम सब्जेक्ट से कंपैरिजन हो रहा है, यानी एक सब्जेक्ट है ही और दूसरा है आई, और यहाँ पर ऑब्जेक्ट है यू। किस क्वालिटी का? नो का, जानने का। ही क्या कह रहा है? He knows you better than I. He कह रहा है कि मैं यू को ज़्यादा अच्छे से जानता हूँ, better in comparison with I के। तो यहाँ पर ये आई और ही का कंपेयर, दोनों कंपेयर कर रहे हैं किससे? यू से, कि यू को ही ज़्यादा अच्छे से जानता है बजाय कि आई के। तो दो सब्जेक्ट का कंपैरिजन हो रहा है। मान लीजिए अब हम यहाँ पर PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस लिख दें, तो यहाँ पर फिर कंपैरिजन किसका होगा? यू एंड मी का, क्योंकि ये हम लोग जानते हैं कि जो कंपैरिजन होता है वो दो सिमिलर, अ, चीज़ों का होता है, दो सिमिलर थिंग्स का होता है, दो सिमिलर एंटिटीज़ का होता है। तो यहाँ पर जब, अ, ये PERSONAL PRONOUN का ऑब्जेक्टिव केस है तो इसका कंपैरिजन किससे होगा? यू से होगा। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट हो गए दो, you and me. He knows you, वो उसको जानता है, वो तुम्हें जानता है। He knows you, वो तुम्हें जानता है, बेटर देन मी, मेरी तुलना में, यानी मैं भी तुमको जानता हूँ और वो भी तुमको जानता है, लेकिन वो तुम्हें ज़्यादा अच्छे से जानता है। इसका मीनिंग ये हुआ कि यहाँ पर दो ऑब्जेक्ट हैं और एक इनका ये है सब्जेक्ट। अब यहाँ पर ये नो की बात हो रही है तो ही भी यू को जानता है और मी को भी जानता है, लेकिन वो यू को ज़्यादा अच्छे से जानता है। तो ये देखा आपने कि यदि हम ऑब्जेक्टिव केस लेते हैं तो सेंटेंस का मीनिंग चेंज हो जाता है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, he likes you more than, I भी है और मी भी है। पहले हम सब्जेक्ट का सब्जेक्ट से कंपैरिजन करते हैं, एक ही है, एक यू है, एक आई या मी है। He likes you more than I. अब यहाँ पर सब्जेक्ट का कंपैरिजन सब्जेक्ट से हो रहा है। ही लाइक्स यू, वो तुमको पसंद करता है, मोर देन आई, मेरी तुलना में ज़्यादा, ठीक है ना। यानी यहाँ पर एक ही है और एक आई है और ये है यू, ऑब्जेक्टिव केस। यहाँ पर बात हो रही है लाइक करने की, तो ये क्या कंपैरिजन हो रहा है कि जो ये ही है वो यू को ज़्यादा लाइक करता है, मैं उतना नहीं करता हूँ। ये कब हुआ? जब हमने subjective case of the personal pronoun को लिया। अब हम ऑब्जेक्टिव केस को ले लें तो ऑब्जेक्टिव केस में सेम यू एंड मी, ये हम लोग सब पहले से ही मैं बता रही हूँ आपको कि जो कंपैरिजन है वो हमेशा दो सिमिलर चीज़ों का होता है, सब्जेक्ट का सब्जेक्ट से होता है और ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट से होता है। तो यहाँ पर यू और मी है और ये आई है, और किस चीज़ का कंपैरिजन हो रहा है? लाइक करने का। तो ये क्या हो रहा है? He likes you more than me, यानी जो ये ही है वो यू को ज़्यादा लाइक करता है, किसके कंपैरिजन में? मुझे जितना ही यू को भी लाइक करता है और मुझे भी लाइक करता है, लेकिन वो यू को ज़्यादा लाइक करता है, यानी सब्जेक्ट एक हुआ ऑब्जेक्ट दो हुए। तो यहाँ पर जो कंपैरिजन है अब ये ऑब्जेक्ट में आ गया। तो ये हमने देखा कि किस तरह से जो ऑब्जेक्ट, सॉरी PERSONAL PRONOUN यदि दो से ज़्यादा तीन PERSONAL PRONOUN हो तो फिर हमें यहाँ पर अकॉर्डिंग टू द जो मीनिंग है सेंटेंस का उसके अनुसार हमको PERSONAL PRONOUN का केस सेलेक्ट करना चाहिए। यदि हम नहीं करते हैं तो जो मीनिंग आपने देखा कि जो कहना चाहते हैं वो वैसा ना हो के दूसरे उसका मीनिंग निकल आता है। तो बच्चों ये हमारा PERSONAL PRONOUN ये यहाँ पर आज ख़त्म हो गया। आप लोग बहुत अच्छे से आपने देखा PERSONAL PRONOUN में हमने कितनी सारी बातें, इट का यूज़ करना सीखा, इट्स मी, इट्स आई क्यों होता है, इट्स मी क्यों नहीं होता है। फिर हमने यहाँ पर कंपैरिजन में देखा कि he is better than me, ऐसा आपने पढ़ा होगा इनफॉर्मल लैंग्वेज में, लेकिन ऐसा सही नहीं है, बेटर देन आई तो ऐसा क्यों होता है। फिर केसेस क्या होते हैं। तो ये बहुत सारी बातें हम लोगों ने जब पर्स जो PRONOUN एक से ज़्यादा हो तो वो कैसे कंबाइन होते हैं, रूल हमने 2 3 1, 1 2 3 का सीखा। ये जो ऐसे रूल थे जो अक्सर जब एरर आती हैं तो एरर को स्पॉट करने में ये रूल हमको बहुत, ये नियम बहुत मदद करते हैं। और बच्चों जो आपका सिलेबस है ये मैं बार-बार कह रही हूँ, सीबीएसई सिलेबस है, जहाँ पर आप यदि देखें तो उनके ग्रामेटिकल पोर्शन में एडिट करने को बहुत सारा आता है। और हमको ऐसा नहीं है कि आज कोई चीज़ हमारे सामने आई तो हम पढ़ने बैठ जाएं, पहले से तैयारी करके रखें कि जब हमको ऐसा हमारे सिलेबस में आएगा, सिलेबस में आएगा या हम किसी कंपटीशन एग्जाम्स में भी आप देखें पेपर्स, तो इसी तरह की एरर्स उसमें आती हैं जो हमको स्पॉट करना रहती हैं, एडिट करना रहती हैं। वो ये जो GRAMMAR है, बेसिक GRAMMAR है, जब तक ये आपकी क्लियर नहीं होगी तो आप GRAMMAR पे या लैंग्वेज पे कमांड नहीं पा सकते। और GRAMMAR कभी रट के नहीं पढ़ी जा सकती कि आप रट लें तो नहीं, उसको तो समझना पड़ेगा। और समझने के लिए सबसे अच्छा है practice makes a man perfect. बराबर प्रैक्टिस कीजिए। मैं भी एक नियम के लिए कम से कम पाँच या छः सेंटेंसेस आपको करवाती हूँ, तो आप उनको पढ़िए, उसके बाद में आ, उन पर प्रैक्टिस कीजिए। तो आज इतना ही, अगले वीडियो तक के लिए जय हिंद। इसको आप लोग नोट कर लें।